अस्सलामुअलैकुम, welcome back to food video. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बना रहे हैं चिकन चंगेज़ी। बहुत ही गुड रेसिपी है, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपके घर में पार्टी हो या मेहमान आ रहे हों तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आइए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए आधा किलो चिकन। चिकन में हम डाल देंगे वन वन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, टू टेबलस्पून सिरका या लीमू डाल दें। इसे डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब हम इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। आधा घंटा गुजर गया है। अब हमने पैन में चार से पाँच टेबलस्पून ऑयल ले लिया है। जो चिकन हमने मैरिनेट किया था उसको हम ऑयल में ऐड कर देंगे। चिकन को इसका पानी खुश्क होने तक पका लें। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि ये किसी रेस्टोरेंट स्टाइल डिश से कम नहीं है। चिकन का पानी खुश्क हो गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। अब हम इसी ऑयल में दो बड़े प्याज डाल देंगे और इसको मुसलसल हिलाते रहेंगे। हमने प्याज को सिर्फ सॉफ्ट करना है। प्याज के सॉफ्ट होने के बाद हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। अब हम एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे और इसे दो मिनट के लिए सोते कर लेंगे। हमने दो बड़े टमाटर लेके उनका पेस्ट बना लिया था। अब हम उन्हें भी इसमें ऐड कर देंगे और इनको अच्छी तरह से पका लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट बना के अदरक लहसुन को कैसे स्टोर कर सकते हैं इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप देख लीजिएगा। टमाटर को पकाने के बाद अब हम इसमें डाल रहे हैं वन टीस्पून चाट मसाला, हाफ टेबलस्पून लाल मिर्च का पाउडर और हाफ टेबलस्पून नमक, या आप इसको अपने जायके के मुताबिक भी डाल सकते हैं। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ग्राइंड किए हुए प्याज डाल देंगे और इनको अच्छे से मिक्स करके पका लेंगे। अब हम इसमें एक कप दूध डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे चार टेबलस्पून क्रीम। आप मलाई भी डाल सकते हैं। इसको भी मिक्स कर लें। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें फ्राई किया हुआ चिकन डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। और फिर इसको हल्की आंच पे ढक के पकने के लिए रख देंगे। हमारा चिकन तकरीबन गल चुका है। इसमें अब वन टेबलस्पून कसूरी मेथी ऐड कर देंगे।
आप चाहें तो ना ऐड करें, लेकिन इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा।
आखिर में हमने इसमें हरा धनिया और हरी मिर्ची ऐड कर दी हैं। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारी हर आने वाली नई वीडियो मिल जाए। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, आमीन।